दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने channel power of my intraday में। दोस्तों आज मार्केट में जो मूवमेंट हुआ उसको देखते हैं कि कल उसमें किस तरह का मूवमेंट आ सकता है। दोस्तों कल मैंने NIFTY में आप लोगों को ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ किए थे। देखिए मार्केट ठीक इसी रेजिस्टेंस से वापस लौटा है और जो नीचे का लो आपको लेवल दिया था पहले वहां से टच करके ये ऊपर गया, जो दूसरा लेवल दिया था वहां पर इसने रेजिस्टेंस खाया, उसके बाद ये फिर नीचे आया, नीचे आने के बाद यहाँ कहीं पर इसने अपनी क्लोजिंग दी है। अब इसमें कल क्या हो सकता है उसको देखने की कोशिश करते हैं। दोस्तों चूंकि मार्केट में बहुत तेजी से, अगर आप गौर करें, इतनी बड़ी गिरावट एक पाँच मिनट की कैंडल में आई, उसके बाद ये दूसरी कैंडल भी आप देखेंगे तो रेड बनी थी पाँच मिनट के चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो। दोस्तों इतनी बड़ी गिरावट तभी आती है जब किसी बड़े व्यक्ति ने अपनी पोजीशन खाली की हो, और ऐसी गिरावट हमेशा टॉप से आती है। मार्केट कहां पर है? ऑल टाइम हाई है। मार्केट ऑल टाइम हाई पर था, ऑल टाइम हाई पर ही ऐसी गिरावट आती है। और जब ये गिरावट आती है तो ये जो पॉइंट होता है ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस हो जाता है, बहुत बड़ा रेजिस्टेंस। यानी NIFTY ने 15,800 के लेवल से दोबारा गिरावट आई है, इस लेवल को पार करना NIFTY के लिए अब आसान नहीं है। तो क्या किया जा सकता है ऐसी कंडीशन में, उसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। हमने आपको जो LEVELS दिए थे ये दोनों LEVELS बिल्कुल सेम है। मार्केट ने यहाँ पर रिस्पेक्ट लिया था, ऊपर गया, ये हाई को रिस्पेक्ट किया, उसके बाद मार्केट नीचे आया। अब आप अगर देखेंगे तो जो दूसरा एक लेवल निकल कर आ रहा है वो लेवल निकल के आ रहा है ये वाला, ये वाला लेवल, यानी कि मार्केट में इसको थोड़ा सा आप थोड़ा सा चाहें तो नीचे कर सकते हैं इस लेवल पे जहां से मार्केट ने गैप अप ओपनिंग दी थी। अब आप देखिए क्या कर सकते हैं, मार्केट इस जगह पर क्लोजिंग दिया है, इस जगह पे मार्केट ने क्लोजिंग दी। अब आप क्या कर सकते हैं, आपके लिए ये लो जो है ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा।
लेकिन मार्केट में जहां पर इसने पहले रेजिस्टेंस लिया था, जहां पर इसने पहले रेजिस्टेंस लिया था, वो भी इसके लिए एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। आपके पास चार कंडीशन, चार सपोर्ट और रेजिस्टेंस है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। मार्केट कहाँ है? इस जगह पर है। अब आपको क्या करना है, आपको ये गौर करना है, आपको ये गौर करना है कि मार्केट कल ओपन होने दीजिए। जनरली इतनी बड़ी गिरावट के बाद अगर इसमें फ्रेश गिरावट आनी होगी तो मार्केट क्या करेगा, पहले यहाँ पर कंसोलिडेट करेगा और उसके बाद फ्लो में इस लो को ब्रेक करेगा जो इसने आज लो बनाया है। तो इस लो का आपको कल बड़े ध्यान से देखना है कि इस लो को ब्रेक कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इसका अगर इस लो को सपोर्ट लेता है तो मार्केट ऊपर जा सकता है, लेकिन जनरली जब इतनी बड़ी गिरावट आती है तो या तो मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट करता है या फिर उसी डायरेक्शन में आगे जाता है। तो आपको कल देखना है ये वाला लेवल और ये वाला लेवल। अगर इस लेवल को ब्रेक कर रहा है तो आप एक सेल की पोजीशन इनिशिएट कर सकते हो या आप चाहो तो एक पुट बाई कर सकते हो, ठीक है ना। जब तक मार्केट इस रेंज में रहता है आप पुट को रह, रख सकते हो, इसके ऊपर निकलेगा आप पुट से इमीडिएट एग्जिट हो जाओगे, राइट। दूसरा क्या है, मार्केट में अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है ये उसके बाद प्राइस एक्शन बनाता हुआ नीचे आता है, इसको रिस्पेक्ट करके लेवल को ऊपर जाता है, तो आप यहाँ पर एक कॉल की पोजीशन भी इनिशिएट कर सकते हो। आपका टारगेट ये वाला रहना चाहिए। अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है, सपोज करो यहाँ पर है, गैप अप ओपन हो गया और इस लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया, तो आप लेवल का मैं लिख देता हूं one five six seven nine, इसको नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया तो भी आप <coughs> एक पुट की पोजीशन बाई कर सकते हो, राइट, ठीक है। और अगर मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद, देखिए ध्यान दीजिए, मैंने आपको जो लाइंस ड्रॉ की हैं उसको आप समझने की कोशिश करिए। मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद अगर इसको ब्रेक करता है तो ये यहाँ पर भी रेजिस्टेंस ले सकता है, जहाँ सपोर्ट ले सकता है जहाँ पर इसने कल क्लोजिंग दी थी। तो आपको इस पॉइंट पर ध्यान रखना है, क्या मार्केट यहाँ से रिवर्स तो नहीं हो रहा है। तो ये चीज आपको बहुत ध्यान से देखनी है कि मार्केट में सपोर्ट और रेजिस्टेंस, हमने केवल आपको बड़े सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रॉ किए है। ये छोटा सपोर्ट रेजिस्टेंस जैसे ये वाला है और ये वाला है, इस पे आपको कल निगाह रखनी है।
मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है, यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। यहाँ सपोर्ट कब लेगा? जब गैप अप ओपन होता है और नीचे आता है, यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। यहाँ पर सपोर्ट कैसे लेगा? फ्लैट ओपन हुआ, नीचे आया, यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। या फिर मार्केट यहीं गैप डाउन ओपन हो जाए तो भी यहाँ पर वो सपोर्ट ले सकता है। तो तीन एरिया है आपके पास, एक ये एरिया है, एक ये एरिया है और एक ये एरिया है। आप जहां पर भी अपनी पोजीशन बनाएं उस पोजीशन का स्टॉप लॉस और टारगेट यही होना चाहिए। इस, इसके अंदर आप पोजीशन बना सकते हैं, स्टॉप लॉस टारगेट ये होना चाहिए। इसके अंदर पोजीशन बना सकते हैं तो स्टॉप लॉस टारगेट ये होना चाहिए। लेकिन आपको समझना होगा कि मार्केट में जो इतना बड़ा फॉल आया है ये नॉर्मल फॉल नहीं है, ये किसी बड़े, किसी बड़े व्यक्ति ने सेलिंग की है जिसकी वजह से ये आपको सेल मिला है। तो कल बड़े ध्यान से ट्रेड करना है क्योंकि कल एक्सपायरी भी है। जिस डायरेक्शन में मार्केट निकलेगा उस डायरेक्शन में आप पोजीशन बनाइएगा, मार्केट में डायरेक्शन के साथ रहना। तो ये तो हो गई NIFTY की बात। <clears throat> बात करते हैं BANKNIFTY की। ये देखिए, NIFTY की तुलना में BANKNIFTY वीक है। NIFTY अपना ऑल टाइम हाई बना चुका है, लेकिन BANKNIFTY ने अभी तक अपना ऑल टाइम हाई नहीं बनाया है, इसलिए आपको ध्यान रखना है। ये देखिए मार्केट का ये एक रेजिस्टेंस है, राइट। मार्केट ने आज ये लेवल को इसने रिस्पेक्ट दिया है, राइट। तो एक आपके लिए ये लेवल है। मार्केट का एक सपोर्ट ये हुआ करता था जिसको इसने ब्रेक कर दिया है, और मार्केट में नीचे कहाँ तक जाने के चांस है, एक मार्केट का लेवल ये है, और उसके बाद मार्केट का जो अगला लेवल है वो ये है। यानी कि मार्केट में आपको ये कंडीशंस पे ध्यान देना है कि NIFTY और BANKNIFTY मार्केट में किस सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फॉलो कर रहा है। अब आपको क्या करना है मैं आपको समझा देता हूं। देखिए मार्केट में इस जगह पे क्लोजिंग आई है 34808, यानी मार्केट 34,800 के ऊपर क्लोज हुआ है। अगर मार्केट कल चौंतीस हजार आठ सौ, thirty four thousand eight hundred को होल्ड करता है, इस लेवल को होल्ड करता है, तो एक फ्रेश बाइंग इसमें आ सकती है, जो इसको कहां तक ले जाएगा, 35,062 तक, 35,062 तक ले जाएगा।
और अगर इस 35,000 को होल्ड कर लेता है तो फिर इसके बाद इसका जो अगला लेवल है वो है 35,200 और 35,400। तो अगर कल मार्केट 34,808 को यानी 800 को होल्ड करता है तो आप बाई पोजीशन बना सकते हो। पहला टारगेट ये रहेगा आपका, दूसरा टारगेट ये रहेगा और तीसरा टारगेट आपका ये रहने वाला है। ठीक है, तो ये तो हो गई बाइंग वाली कंडीशन। अगर मार्केट इस पोजीशन को यानी इस लेवल को ब्रेक करता है और कल का जो लेवल इसने बनाया था इसको ब्रेक कर देता है, यानी कि ये लगभग लगभग 34,640 के आसपास का लेवल है, 640 या 630 का लेवल है, अगर इसको ये नीचे की तरफ ब्रेक कर देता है तो जो आपका अगला टारगेट रहेगा वो 34,386 रहेगा और उसके बाद जो टारगेट रहेगा वो 34,115 रहेगा। यानी इसके बाद आप इस लेवल को और उसके बाद इस लेवल तक अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हो। तो ये है BANKNIFTY का। चलते हैं क्रूड के पास। वेरी गुड। देखिए क्रूड में कल हमने आपको बताया था कि अगर मार्केट को ये जो रेजिस्टेंस है, मार्केट बार-बार इस रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करके बार-बार नीचे आ जा रहा था। इसके बाद जब इसने इसको तोड़ा, अब देखिए आप मार्केट इतने नीचे ओपन हुआ, नीचे ओपन होने के बाद प्राइस एक्शन बनाता हुआ इसने इस ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक किया, इसको भी ब्रेक किया। दोनों को एक साथ ब्रेक क्यों कर पाया? क्योंकि यहां पर इसके पास जगह थी ही नहीं। इसको हर हाल में ऊपर की तरफ जाना था या फिर यहां से रेजिस्टेंस लेके वापस आना था। चूंकि रेजिस्टेंस लेके ये वापस नहीं आया, इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया, इसलिए आज गैप अप ओपन हुआ है। ये गैप अप ओपन हुआ है और सुबह से लेके अभी तक इसी में ये ट्रेड कर रहा है। अब ध्यान से सुनिए, आज की डेट में आप बाई कहाँ करोगे? बाई आप कहीं पर भी नहीं करोगे। क्रूड में आज की डेट में बाई नहीं बन रहा है, तो फिर क्या बनेगा? सेल बनेगा। सेल कहाँ पे करोगे वो मैं पॉइंट आपको बता देता हूँ। ये जो ओपनिंग कैंडल है और ये इसका लो है, इसके नीचे जाते ही साथ आप इसे सेल कर दोगे। अभी 5121 लाइव मार्केट चल रहा है, 5121 पे है, इसके लो के नीचे आप इसे सेल करोगे, आपका टारगेट 5081 रहेगा। क्या रहेगा टारगेट? 5081। हम एग्जैक्ट लेवल आपको बता देते हैं कि कहां पर आपको इसको क्रूड को सेल करना है।
इसका लो है 5112 और ये कितना है 5117। आप 5112 का वेट करिए। आपको कहाँ पर सेल करना है मैं स्पष्ट बता देता हूँ। आपको सेल करना है 5112 के नीचे आपको सेल करना है और आपका टारगेट रहेगा 5081, यानी 19 ये 31 पॉइंट का आपका टारगेट रहेगा। आप चाहो तो 28, 29, अगर इतना आपको पॉइंट मिल रहा है तो आप एग्जिट कर सकते हो, लेकिन आपको सेल यहाँ करना है। और आज के दिन हमने आपको क्या बताया, बाई आपको नहीं करना है। ये क्रूड की बात हो गई। बात कर लेते हैं COPPER की। देखिए सेम उसी जगह उसी तरह ये मार्केट मूव कर रहा है जो हमने आपको बनाकर दिया था। एक काम करते हैं, इस ट्रेंड लाइन को थोड़ा और बड़ा कर देते हैं, थोड़ा सा पीछे लाते हैं, ये राइट। अब देखिए मैंने आपको स्पष्ट बता रखा है, जो लोग लगातार वीडियो देख रहे हैं, मैंने आपको बता रखा है कि मार्केट में ये पूरा क्या है, सपोर्ट जोन है, जिसको लोग डिमांड जोन भी बोलते हैं। तो ये पूरा डिमांड जोन है। मार्केट धीरे धीरे अपने इस सकरे यानी कि छोटे एरिया में आ चुका है। अब इसको या तो ऊपर की तरफ निकलना होगा या फिर नीचे की तरफ निकलना होगा, दोनों में से ये कहीं पर भी मूव कर सकता है। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर निकलता है तो तुरंत बाई नहीं करना है, जैसे नहीं तो आप इस तरह से ट्रैप हो सकते हो। आपको ऊपर निकलने दीजिए, एक बार इसको रिस्पेक्ट करके ऊपर चलने दीजिए, या इस तरह से कोई प्राइस एक्शन बनाने दीजिए डब्लू टाइप का। यहाँ पर आप बाइंग कर सकते हो, इस ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस रख सकते हो और आपका टारगेट रहेगा, पहला टारगेट ये वाला रहेगा और दूसरा टारगेट ये वाला रहेगा। और अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो इस एरिया में तो आपको ना सेल करना है ना बाई करना है। इस एरिया के नीचे जाने पर आपको सेल पोजीशन लेनी है। तो ये COPPER की बात हो गई। बात करते हैं नेचुरल गैस की। राइट, नेचुरल गैस में हमने आपको बता दिया था, कल भी मैंने आपको ये ड्रॉ करके दिया था कि जब तक इसके ऊपर है मार्केट बाइंग मोड में है। अगेन अगर ये नीचे आता है, इस लो को तोड़ता है, तो आप यहाँ पर सेल पोजीशन इनिशिएट करेंगे, टारगेट रहेगा 221.20। बाई यहाँ पे अभी आपको करना नहीं है, बाई नहीं करना है।
बात करते हैं सिल्वर की। ये देखिए, सिल्वर में मैंने आपको एक ट्रेंड लाइन बना के दी थी। इस ट्रेंड लाइन को हम आगे की तरफ एक्सटेंड कर दे रहे हैं। मार्केट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बाइंग बनती है, सेल बनता नहीं है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। ये लाइन जहाँ पर मार्केट अभी चल रहा है, मार्केट चल रहा है 71708, इसके ऊपर निकलते साथ ही आप इसमें बाई की पोजीशन बनाएंगे। क्या करेंगे, इसको आप बाई करेंगे। आपका जो टारगेट है, पहला टारगेट ये है, दूसरा टारगेट ये है। तो दोस्तों, अगर वीडियो सीरीज़ पसंद आ रही है तो आप कम से कम वीडियो को लाइक करिए, आपके पास जितने ग्रुप है उसमें शेयर करिए, TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करिए, डेफिनेटली आपको बेनिफिट मिलेगा। Thank you.